हेलो फ्रेंड्स, मेरे simple food चैनल में आपको स्वागत है। मेरे simple food चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। आज हम simple foods में रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा Egg Fried Rice घर पे कैसे बनाते हैं देखेंगे। इसे बनाने के लिए हम लेंगे 300 ग्राम पके हुए बासमती राइस, आधा कप कटी हुई प्याज, ये सब सब्जियों को बारीक काट लेंगे। आधा कप कटा हुआ कैरेट, आधा कप कटी हुई बीन्स, आधा कप कटी हुई cabbage, one by fourth cup कटी हुई कैप्सिकम, एक ग्रीन कैप्सिकम है, वन बाई फोर्थ कप कटे हुई रेड कैप्सिकम। मैं दो कलर्स ले ली हूँ, आप चाहे तो ग्रीन कैप्सिकम ही ले तो आधा कप ले लीजिए। दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च, हाफ टेबलस्पून कटी हुई अदरक, हाफ टेबलस्पून कटा हुआ लहसुन, हाफ टेबलस्पून काली मिर्ची पाउडर, दो से तीन टेबलस्पून ऑयल, स्वाद अनुसार नमक, दो से तीन अंडे, एक टेबलस्पून रेड चिल्ली सॉस, एक टेबलस्पून सोया सॉस, एक tablespoon white vinegar. First हम एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गरम होने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे, ज़्यादा नहीं, कुछ ड्रॉप्स ही। अब इसमें अंडे फोड़ के डाल देंगे। ये अंडे डालने के बाद इसको फ्राई कर देंगे मीडियम फ्लेम पे रख के, चलाते हुए लगातार, जैसा हम एक बुर्जी बनाते हैं उसी तरह ये बुर्जी बना लेंगे। थोड़ा सा सॉल्ट, चाहे तो इसमें आ, काली मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, मैं सिर्फ थोड़ा नमक ही डाल रही हूँ। डाल के अच्छा सा चलाते हुए फ्राई कर दीजिए। देखो ये बुर्जी बन गई है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। ये बुर्जी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसको साइड में रख देंगे। वही पैन क्लीन करके ले लीजिए, नहीं दूसरा पैन भी ले सकते हैं। पैन को गर्म करने के बाद इसमें ऑयल डाल दीजिए। ये ऑयल गर्म होने के बाद कटी हुई अदरक लहसुन डाल दीजिए। डाल के इसको थोड़ा सा फ्राई कर दीजिए, ज़्यादा नहीं, कुछ सेकेंड ही। अब इसमें फ्राई करने के बाद ये कटी हुई प्याज, ये पूरे सब्जियां डाल देंगे। कैबेज, कैप्सिकम, रेड कैप्सिकम, बीन्स, कैरेट, हरी मिर्च सब डाल के थोड़ा सा नमक डाल के अच्छा सा मिक्स करके फ्राई कर दीजिए एक मिनट तक। ये सब्जियाँ ज़्यादा नहीं पकना है, बस थोड़ा कच्ची स्मेल जाने तक ही हम पका लेंगे इसको, लगातार थोड़ा चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे रख के। देखो अभी थोड़ा सा कच्ची स्मेल भी जा चुकी है इसमें से। अब इसमें हम ऐड कर देंगे विनीगर, एक एक टेबलस्पून विनीगर डाल देंगे, चिल्ली सॉस, सोया सॉस सब एक एक टेबलस्पून डाल देंगे। डाल के इसको अच्छा सा मिक्स कर देंगे। ये डालने के बाद ज़्यादा नहीं पकाना है, बस मिक्स मिक्स कर दीजिए एक बार। ये मिक्स करने के बाद इसमें पका के रखे हुए बासमती राइस डाल देंगे, काली मिर्ची पाउडर डाल के अच्छा सा मिक्स कर दीजिए। नमक चावल में डाल के ही पकाई हुई, अब ये वेजिटेबल्स में भी नमक डाल के ही पकाई, इसलिए एक्स्ट्रा नमक नहीं डालेंगे। आप चाहे तो चख के देख के कुछ कम होगा तो डाल लीजिए थोड़ा सा नमक। इसको अच्छा सा मिक्स कर दीजिए, नहीं तो टॉस कर दीजिए। अब इसमें ऐड कर देंगे ये एक बुर्जी डाल के इसको अच्छा सा मिक्स कर दीजिए। देखो चावल कितना अच्छा सा खुला खुला लगता है। अब चावल पकाने के टाइम थोड़ा सा ऑयल डाल के पका लीजिए तो चावल थोड़ा खुला रहेंगे। ये बन गया है, अब गैस को ऑफ कर देंगे। अब एक सर्विंग बाउल या प्लेट में ये एग फ्राइड राइस को निकाल लेंगे। अब एक एग फ्राइड राइस को गर्मा गर्म सर्व कीजिए। बन गई है एग फ्राइड राइस। इसी तरह आप भी घर पे बनाइए रेस्टोरेंट स्टाइल जैसी एग फ्राइड राइस बना के आपके घर पे सबको खिलाइए। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए। अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.